नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bpscadda पे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं global hunger index 2021 के बारे में। इस वीडियो में हम समझने का प्रयत्न करेंगे कि क्या होता है global hunger index, भारत का स्थान global hunger index 2021 में क्या रहा, इसके स्कोर के मायने क्या होते हैं और यह global hunger index जो है वो किस एजेंसी के द्वारा जारी किया जाता है। तो चलिए एक एक बिंदु कर हम समझने का प्रयत्न करते हैं और यह भी देखेंगे कि आखिर हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरह का प्रश्न इस सेक्शन से फॉर्मुलेट हो सकता है। अगर हम global hunger index 2021 की बात करें तो जैसा कि आपको मालूम है कि विभिन्न राष्ट्रों में भूख अर्थात हंगर की स्थिति को निरूपित करता है यह इंडेक्स, और global hunger index 2021 जो था वह 15 अक्टूबर 2021 को जारी हो गया था। इस रिपोर्ट की अगर हम माने तो भारत में जो भूख की स्थिति है वह काफ़ी गंभीर बनी हुई है। अगर हम इसकी रैंकिंग की बात करें तो टोटल 116 देशों के आंकड़ा जो जारी हुआ है उसमें भारत का स्थान 101 बार रहा। तो समझ सकते हैं कि 116 देशों के आंकड़ा जो जारी हुआ है उसमें भारत का स्थान क्या रहा है, 101 रहा है। तो, तो इस बिंदु को आपको याद रखना है कि भारत का जो स्थान है वह क्या रहा है, 101 बार रहा है। तो प्रश्न आपसे यहाँ क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाएगा वो यह पूछा जाएगा कि global hunger index 2021 में भारत का स्थान क्या रहा, तो आपका आंसर होगा 101, राइट। आगे हम अगर डिस्कस करें तो भूख की स्थिति के आकलन के लिए तैयार किया जाने वाला जो global hunger index जो होता है उसका जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, 0 से लेकर के 100 तक होता है। तो इसमें जो वैल्यू होता है वो क्या होता है, 0 से लेकर के 100 तक होता है। किसी देश के लिए सूचकांक का मान जितना अधिक होता है संबंधित देश भूख की स्थिति में उतना ही विकराल मानी जाती है। इस स्टेटमेंट कहने का मतलब ये होता है कि 0 से 100 तक, अगर 0 से 100 तक कहने का मतलब है अगर किसी व्यक्ति यानी किसी देश का जो मान है, जो वैल्यू है, अगर 0 है तो इसका मतलब उस इस देश में भूखमरी की स्थिति नहीं है। लेकिन जैसे जैसे इंक्रीज होते जाएगा और जैसे जैसे वैल्यू बढ़ते जाएगा तो उस स्थिति में आप कह सकते हैं कि उस देश में भूख की स्थिति जो है उतनी ही विकराल होती है। हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से इसको सेगमेंट में बांट करके भूख की स्थिति को दिखाया जाता है। इस सूचकांक का मान कम होना भूख के मामले में देश की बेहतर स्थिति को दर्शाता है। जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया, अगर किसी भी देश की कंपैरिजन, दो देशों के को कंपैरिजन करें, अगर किसी देश की रैंकिंग अगर 10 है, मान लेते हैं किसी देश की वैल्यू 25 है और दूसरे देश की वैल्यू अगर 15 है, तो जिस देश की वैल्यू अगर 15 है तो उस देश को बेहतर स्थिति में समझा जाता है in, in terms of hunger, right. अब आइए एक आंकड़ा दिखाते हैं जिसमें आपको पता चलेगा कि किस तरह से global hunger index का मान और भूख की स्थिति को समझा जा सकता है।
यहाँ आप देख सकते हैं कि जो जीरो से लेकर के आप हंड्रेड तक जो वैल्यू है, इसका जो स्कोर होता है वह क्या होता है, जीरो से लेकर हंड्रेड तक होता है। तो यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आपको कि अगर किसी देश की ग्लोबल हंगर इंडेक्स में वैल्यू अगर कम है तो उस देश की स्थिति हंगर की स्थिति में क्या हो सकती है, यानी उसकी स्थिति इम्प्रूव्ड हो जाएगा। तो यहाँ देखिए ये जो क्वेश्चन है, यहाँ अब क्या आपको समझना है कि इस तरह से पांच सेक्शन में बांटा हुआ है, यानी जीरो से लेकर नौ दशमलव नौ अगर किसी देश का स्कोर आता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में तो उसमें भूख स्थिति क्या है, लो है। वहीं दस से उन्नीस पॉइंट नाइन तक उसमें भूख स्थिति क्या है, मॉडरेट है। और ट्वेंटी से लेकर के थर्टी फोर पॉइंट नाइन जो है उसमें क्या है, सीरियस है। और वहीं थर्टी फाइव से लेकर के फोर्टी नाइन पॉइंट नाइन है वह अलार्मिंग है। और पचास से लेकर अधिक की अगर हम बात करें, यानी मोर देन फिफ्टी की अगर बात करें तो वो होता है एक्सट्रीमली अलार्मिंग। तो इसको आप याद कर लीजिएगा, जीरो से नाइन पॉइंट नाइन तक क्या होगा, लो होगा, टेन से नाइनटीन पॉइंट नाइन तक मॉडरेट होगा और ट्वेंटी से लेकर के थर्टी फोर पॉइंट नाइन तक सीरियस होगा, थर्टी फाइव से लेकर के फोर्टी नाइन पॉइंट नाइन तक अलार्मिंग होगा, वहीं फिफ्टी से अधिक अगर हम बात करें तो एक्सट्रीमली अलार्मिंग होगा। इस सेक्शन को आप याद कर लीजिएगा सो that आपको इवन मेंस में भी यह महत्वपूर्ण हो सकता है। अब आइए हम आपको दे, दिखा देते हैं कि भारत का जो स्कोर था वो क्या था। तो जैसा कि आपको मालूम है कि भारत का स्कोर है 27.5, यानी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 की अगर हम बात करें तो उसमें भारत का जो स्कोर आया है वह 27.5। और जैसा कि अभी आपने देखा था कि 27.5 किस स्लैब में आ रहा है, आपने एक स्लैब देखा था तो 27.5 जो है वो थर्ड वाला स्लैब में आ रहा है, यानी भारत की जो स्थिति है वो क्या है, सीरियस है। सो, आपसे क्वेश्चन यहाँ भी फॉर्मुलेट कर सकता है कि भूख की स्थिति में ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 के अकॉर्डिंग भारत का में, में भूख की स्थिति अलार्मिंग है, तो वो क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। वो क्या है, सीरियस है, राइट। क्या है, सीरियस है, क्योंकि 27.5 कौन से क्राइटेरिया में पड़ता है, सीरियस वाला क्राइटेरिया में पड़ता है। आइए एक तरीके से हम थोड़ा सा एक ग्राफ और उससे संबंधित कुछ फैक्ट यहाँ भी देखने का प्रयत्न करेंगे। Alarming level, right, serious. So global hunger index tracks hunger and malnutrition across the country. यहाँ समझिएगा जीएचआई क्या ट्रैक करता है। Global hunger index tracks the hunger and malnutrition across the country using four indicator. और वो फोर इंडिकेटर कौन कौन है, under nourishment, child wasting, child stunting and child mortality. ये चारों चीजों को याद रखेगा। Four indicators, under nourishment, child wasting, child stunting and child mortality. Based on this global hunger index determines hunger on a hundred point scale. जैसा कि हमने बताया कि जीरो से लेकर हंड्रेड पॉइंट स्केल होता है, where zero is the best possible score, यानी नो हंगर की स्थिति, वहीं hundred is the worst condition. In 2021 India was classified in the serious category on the global hunger index severity scale.
तो जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस कर दिया है कि इसमें क्या है, इंडिया का पोजीशन क्या रहा, एक सौ एक रहा 2021 में, और इसको किसमें डाला गया है, सीरियस कैटेगरी में डाला गया है। रेस्ट ऑल यहाँ कुछ देश का नाम दिया गया है जिसको आप देख सकते हैं। 2021 में रैंकिंग की स्थिति 1 से 18 बेलारूस को जो है टॉप पर रखा गया है और उसको 1 से 18 वाला कैटेगरी में रखा गया है। तो इस तरीके से कुछ आपको कंपैरिजन के लिए इवन पाकिस्तान का जो स्थिति है इंडिया से बेहतर है हंगर की स्थिति में। आप देखिए यहाँ पर इंडिया 101, पाकिस्तान 92, बांग्लादेश 76, नेपाल 76, चाइना यहाँ 1 से 18 वाला कैटेगरी में आ रहा है। अब आइए हम बता देते हैं कि आपको कि यह जो रिपोर्ट है यानी ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो रिपोर्ट है वह किस एजेंसी के द्वारा जारी किया जाता है। यह भी प्रश्न बार बार पूछा जाता है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट इनमें से किस एजेंसी के द्वारा जारी किया जाता है। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स की अगर हम बात करें तो पहली बार यह 2006 में पब्लिश हुआ था और उस समय से लेकर अब तक प्रत्येक साल अक्टूबर के महीने में यह रिपोर्ट जारी किया जाता है। और यह जो रिपोर्ट जारी किया जाता है वह कंसर्न वर्ल्ड वाइड और wealth hunger hive wealth hunger hive के द्वारा यह जारी किया जाता है। दो एजेंसियां है, कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थ हंगर हाइव के द्वारा यह जारी किया जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि global hunger index jointly published by Concern Worldwide and Wealth Hunger Hive, right. इन दोनों एजेंसियों का नाम आपको याद रखना है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कीजिएगा।